किस वीडियो में हम बात करेंगे सर्दी के समय तुलसी के पोदे की आपको केर कैसे करनी है उससे जुड़ी हुई जानकारी मैं आपको इस वीडियो में सीर करने वाला हूँ कि कैसे हम तुलसी के प्लांट की केर सर्दी के समय में कर सकते हैं और कौन सी खाद कौन से फटिलर को हमें तुलसी के प्लांट को देना है सर्दी के समय में चले दोस्तों वीडियो को इस्टार्ट करती है तो देखे दोस्तों मेरे पास यहाँ पे तुलसी का प्लांट है तो इसकी मैं आपको केर टिप्स आपको सेर करने वाला हूँ तो देखे दोस्तों सर्दी के समय में क्या हो तो बालकरी में अंदर की साइड सिफ्ट कर देना है, अगर चट पे रखा टैर्स पे तो आप बीन नेट सेड का यूज़ कर सकते हैं, प्लांट को पाले और कोरे से बचाने के लिए, अगर आप ने नीचे ग्राउंड में रखा हुआ है, तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, अब बात करते हैं, दूसरी टिप्स की जो किया फर्टिलाजर, जर्दी के समय में आपको तुलसी के प्लांट को देना है, सरसो की खली का बना हुआ लिक्विड फर्टिलाजर, और किस मातरा में देना है, वो देना है, 0.5% गोल बना के ही आपको ये प्लांट में देना है, और किस तरह किसे आपको सर्सो की खली का liquid fertilizer को बनाना है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है जो में चनल पर आपको सानी से मिल जाएगी और साथ ही किस मातरा में देना है तो देखे आपको तुलसी के प्लांट को लगभग जो सर्सो की खली का liquid fertilizer है ये 100 ml से लेकर 200 ml तक प्लांट में दे देना है और 15 दिन में एक बाज जरूर देना है इसके फाइदे एक अनेक है एक तो फाइदा ये है इसका इसके अंदर nitrogen, phosphorus, potassium भरपूर मातरा में होते हैं तो इससे क्या होता है जो प्लांट सर्दी के समय में हमारी उसकी प्लांट की growth रुख जाती है तुलसी के प्लांट की उसकी growth को increase करेगा तो देखे आपको पत्या दिखाई दे रहे होंगी इसमें देखे हमारी जो plant की growth है वो increase हो रही है यानि उसकी जो फुटाओ है वो start हो गया है क्योंकि मैंने पते दिन पहले भी अपने प्लांट के अंदर सरसो की खली का लिक्विड फर्टिलाजर दिया था जिसके कारण क्या हुआ प्लांट की जो ग्रोथ है वो increase हो गई है यानि जो प्लांट हमारा रुग गया था ग्रोथ करना उसमें देखिए आप नई पत्ति आनी स्टार्ट हो गई है दूसरा फाइदा हमें ये मिलेगा सरसो की खली के लिक्विड फर्टिलाजर का हमारा प्लांट पाले और ठंड से बचा रहेगा तो सरदियों में ये काफी अच्छा फर्टिलाजर है तूसरी के प्लांट के लिए तीसरा फाइदा ये मिलेगा इसके यूज से प्लांट में रोग भी कमाएंगे तो सर्दी के समय में आप सरसो की खली का बना हुआ लिक्विट फटिला तुलसी के प्लांट को जरूर दे अब बात करते हैं तीसरे टिप्स की जो किया है पैस्ट कंट्रोल तो सर्दी के समय में आपको इंसेक्स के कंट्रोल करने के लिए आपको तुलसी के प्लांट में 2 ml नीमोईल को एक लिटर पाने मिला के उसको इस्प्रे आप वीक में एक बार जरूर करें नीम Olayl Spray करने से तुलसी के प्लांट में लगने वाले insects कंट्रोल हो जाएंगे और हमारा तुलसी का प्लांट सुरक्षित रहेगा तो आपको इन तीन टिप्स को सर्दी के समय में जरूर अपनाना है और इन तिन टिप्स को अपनाने के बाल हमारा प्लांट सर्दी में सुरक्षित और हराबरा रहेगा